संत्री मन्गिल के मेरे वरिष्ट सायोगी स्रिमान राजनाथ सेहीं जी, हर्दिप सीम पूरी जी, अजैब हर्ड जी, काउशल किसोर जी, चीफ अफ डिफेंस स्टाफ जन्दर विपिन रावज जी, तीनों सेनाओं के प्रमूक बरिष्ट अधिकारिगान, अन्य महारुभाव, देवियों और सज्जनों, आजहादी के 75 वे वर्ष में, आज हम देश की राजधानी को नए भारत की आवशक्ताओं और आकांख्षाओं के अनुसार विक्सित करने की तरफ एक महत्वपून कदम बढ़ा रहे हैं, ये नया डिफेंस ओफिस कॉंप्लेक्स हमारी सेनाओं के कामकाच को अधिक सुविधा जनक, अधिक प्रभावी बनाने के प्रयासों को और ससक्त करने वाला है, इन नई सुविधाओं के लिए डिफेंस से जुड़े सभी साथियों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं, साथियों, आप सभी परिचीत है कि अभी तक डिफेंस से जुड़ा हमारा कामकाच दूसरे विश्वयूत के दोरान बनाए गए हटमेंस से ही चल रहा था, ऐसे हटमेंट्स जिनको उस समय गोड़ों के अस्तबल और बैरकों से सम्बंदी जरूरों के अनुसार बनाया गया है, आजहादी के बात के दस्वकों में इनको रक्षा मंत्रा ले, थल सेना, नव सेना और वायू सेना के दप्तरों के रूप में, विक्सित करने के लिए समय समय पर हल्की फुली मरंबत हो जाती थी, कोई उपर के अधिकारी आने वाले तो थोड़ा पेंटिंग हो जाता था, और ऐसे ही चलता रहा। इसकी जब बारीकियों के मैंने देखा, तो मेरे मिन में पहला विचारी आया, कि ऐसी बुरी अवस्ता में हमारे इतने प्रमूख सेना के लोग देश की रक्षा के लिए काम करते हैं, इसकी इस हालत के सबंद में हमारे दिल्ली के मीडिया ने कभी क्यों लिखा क्यों नहीं, यह मेरे मन में होता था, वरना यह ऐसी जगह थी कि जुरूर को इनको अलोचना करता कि भारत सरका क्या कर रही है, लेकिन पता नहीं, किसी ने इस प्रधान नहीं दिया, इन हट्मेंट्स में आने वाली परिशानियों को भी, आप लोग भली भाती जानते हैं, आज जब 21 सदी के भारत की संय ताकत को हम हर लिहाज से आधुनिक बनाने में जूटे हैं, एक से एक आधुनिक हत्यारों से लेस करने में जूटे हैं, बॉर्डर इंफ्रस्ट्रक्चर को आधुरिक बनाया जा रहा है, चीफ अब डिफेंस स्टाप के माध्यम से सेनाओं का कोडिनेशन बहतर हो रहा है, सेना की जरुरत की प्रोकृर्मेंट जो सानों साल चलती थी वो तेज हुई है, तब देश की रक्षा सुरक्षा से जुड़ा कामकाच दसों को पुराने हटमेंट से हो, तो यह कैसे संभव हो सकता है, और इसलिए इन सीत्यों को बदलना भी बहुत जरूरी था, और मैं यह भी बताना चाहूंगा, कि जो लोग सेंट्रल विस्टा के पोजे के पीछे डंडा लेकर के पड़े थे, यह बड़ी चतुराई से बड़ी चालाकी से सेंट्रल विस्टा प्रोजेक का ये भी एक हिस्सा है, साथ हजार चे अधिक सेना के अपसर जहां काम करते हैं, वो व्यवस्ता विक्सित हो रही हैं, इस पर बिलकुल चूप रहते थे, क्योंकि उनको मालूम था कि जो ब्रह्म फैलाने का इरादा, जूट फैलाने का इरादा है, जैसे ही इस बात की सामने आएगा, तो फिर उनके सारी गबबाजी चल नहीं पाएगी, लेकिन आज देश देख रहा है कि सेंट्रल विस्टा के पीछे हम कर क्या रहे हैं, अब देखिए, अब केजी मार्क और अफरीका एवन्यू में बने ये आधुनिक आफीस, रास्त की सुरक्षा से जुड़े हर काम को प्रभावी रुप से चलाने में बहुत मदद करेंगे,